नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं फैनकोड E C S T ten कार्टिक्सो सीरीज के जो मैच नंबर फोर खेला जाएगा O E I versus F R D के दरमियान में। दोस्तों इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे। ओ ई आई और एफ आर डी के टीम ने यहाँ पे दोस्तों दोनों ही टीम ने एक एक मैचेस खेल चुके हैं, लेकिन एक मैच के बेसिस पे अगर आप यहाँ पे टीम क्रिएट करोगे तो आपको काफ़ी दिक्कत हो सकता है दोस्तों, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर भी टी टेन के मैचेस में फिक्स नहीं होता है, थोड़ा बहुत चेंजेस होते रहता है। इस वजह से हम लोग यहाँ पे ओ ई आई और एफ आर डी के जितने भी खिलाड़ी है सारे खिलाड़ी का करियर रिजल्ट को विशेष ध्यान में रखेंगे। और यहाँ पे जो एक मैच हुआ है इसके बारे में दोस्तों आपको यहाँ पे बताऊंगा कि कौन से खिलाड़ी बैटिंग ऑर्डर क्या रह सकता है। और एक मैच का जो बैटिंग ऑर्डर है ज़रूरी ये नहीं कि सेम बैटिंग ऑर्डर आपको इस मैच में भी देखने को मिलेगा, तो थोड़ा बहुत चेंज होगा। और यहाँ पे याद रखना जो खिलाड़ी का स्टेट्स मैं आपको बताऊंगा, यानी कि जो भी खिलाड़ी आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे। प्लस मैं आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट चीज़ बताऊंगा, जिसकी मदद से दोस्तों आप यहाँ पे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के शानदार टीम तैयार कर सकते हैं। कौन से ग्राउंड पे यह मुकाबला होगा, यहाँ का पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा इस मैच से रिलेटेड। तो अगर आप इस मैच में एक शानदार टीम तैयार करना चाहते हैं दोस्तों तो इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखना, ताकि इस मैच का आपको पूरी डिटेल्स मिल पाएगा और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओगे। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए जुड़े हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि आने वाले मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन पहुंचेगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। देखो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे बीस हज़ार प्लस यूज़र ने ज्वाइन कर लिया है और ये ग्रुप बिल्कुल फ्री ग्रुप है। अगर इसमें दोस्तों अगर फाइनल टीम पाना चाहते हैं, ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग अगर फाइनल टीम पाना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ ही साथ इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स पहला कमेंट भी मिल जाएगा। दो जगह लिंक है, कहीं पर भी क्लिक करके आप आसानी से इस ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। जल्दी से ज्वाइन कर लो। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करेंगे दोस्तों सबसे पहले मैच वेन्यू से। दोस्तों आपको पता ही होगा इस सीरीज के सारे मैचेस एक ही ग्राउंड पे हो रहे हैं और यहाँ का अगर आप पिच देखोगे तो बैट्समैन के लिए काफ़ी बढ़िया पिच है। तो दोस्तों यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा मेन बैट्समैन को अपने टीम में लेते हुए चलेंगे। प्लस यहाँ पे दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर नब्बे से सौ के आसपास फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। तो चलिए ओ ई आई के टीम से यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले कुलदीप गोलिया के बारे में, जो कि दस मैचेस अपने करियर में खेले हैं और दो सौ बारह रन स्कोर करा है। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, एक्सपीरियंस है इनके पास और इनको अपने टीम में ले सकते हैं। जैसे कि हेड टू हेड और यहाँ पे स्मॉल लीग की टीम में तो आप इनको मिस नहीं कर सकते हैं, टीम के बढ़िया खिलाड़ी है, आपको टॉप पे बल्लेबाजी भी करते हुए दिख जाएंगे। बाकी अमनदीप सिंह की बात करेंगे, आठ मैचेस खेले हैं, दस रन स्कोर करा है और यहाँ पे दस विकेट इन्होंने निकाले हैं। देखो यहाँ पे बल्लेबाजी से इनका स्कोर कुछ खास नहीं है, लेकिन हाँ गेंदबाजी आपको कंप्लीट दो ओवर करते हुए दिख जाएंगे और इंपॉर्टेंट गेंदबाज है, ट्राई कर सकते हैं।
वही अगर बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे गाइस कोनाट के बारे में, तो फ्रेंड्स इन्होंने सात मैचेस खेले हैं, दो सौ बयालीस रन इन्होंने स्कोर करा है, प्लस इन्होंने तीन विकेट निकाले हैं। देखो बल्लेबाजी से अच्छे खासे स्कोर कर सकते हैं ये बंदा, प्लस यहाँ पे आपको गेंदबाजी इस मैच में मैं भी करते हुए ना दिखे, क्योंकि गाइस यहाँ पे अगर आप देखोगे तो काफ़ी मेन मेन गेंदबाज इनके टीम से खेल रहे हैं। लगभग यहाँ पे आपको चार गेंदबाज आपको खेलते हुए, चार से पाँच गेंदबाज खेलते हुए दिख जाएंगे। तो इनसे इस मैच में यहाँ पे गेंदबाजी से कुछ खास उम्मीद मत रखना। अगर करते हैं तो और यहाँ पे विकेट निकालते हैं तो ये हमारे हमारे लिए प्लस पॉइंट रहेगा। हाँ, एज ए बैट्समैन तो लेना ज़रूरी रहेगा और यही कारण है कि दोस्तों ये आपकी टीम को ज़्यादा सेफ बनाएगा। बाकी यहाँ पे बात करें रंजीत के बारे में, थर्टी एट मैचेस खेले हैं, सौ रन स्कोर करा है, थर्टी नाइन विकेट इन्होंने निकाले हैं। बॉलिंग बहुत ही सुपर करते हुए दिखेंगे, ये भी कैंप यहाँ पे आपको टीम के कंप्लीट दो बार बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। ये फ़खरुल हसन की बात करेंगे तो यहाँ पे नौ मैचेस खेले हैं, वन एट्टी वन रन स्कोर करा है, सात विकेट इन्होंने निकाले हैं। यहाँ पे बल्लेबाजी से भी अच्छे खासे स्कोर कर सकते हैं, गेंदबाजी भी आपको कंप्लीट दो बार करते हुए दिख जाएंगे। टीम के ये भी काफ़ी बढ़िया खिलाड़ी है, आप इनको ट्राई कर सकते हैं अपने टीम में। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे स्कोर बडल के बारे में, तो अस्सी मैचेस खेले हैं, सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी एट रन इन्होंने स्कोर कराया दोस्तों, इन्होंने एक सौ छः विकेट निकाले हैं। देखो ये खिलाड़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ऑलराउंडर सेक्शन में इनको काफ़ी कम लोगों ने ध्यान दिया हुआ है, लेकिन अगर इनका एक्सपीरियंस देखोगे तो बहुत ही हार्ड हिटर बल्लेबाज है दोस्तों और काफ़ी बढ़िया खेल सकते हैं, एक्सपीरियंस है इनके पास और इनको अपने टीम में ज़रूर ट्राई करना। बाकी बात करें बुलाव के बारे में, सात मैच खेले हैं, आठ रन उन्होंने स्कोर कराया और आठ विकेट इन्होंने निकाले हैं। गेंदबाजी भी आपको करते हुए दिख जाएंगे, इस वजह से ये इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी बात करें यहाँ पर रहमान के बारे में, तो नौ मैच खेले हैं, तेरह विकेट इन्होंने निकाले हैं टीम के, ये भी मेन बॉलर है, पूरे दो बार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। सुनील कुमार यहाँ पे दोस्तों इन्होंने आठ मैच खेले, थर्टी सेवन उन्होंने स्कोर करा है। आपको बॉलिंग करते हुए नहीं दिखने वाले हैं, ये चीज़ याद रखना दोस्तों। इनके और भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, इनको फिलहाल ड्रॉप करेंगे हम लोग अपने टीम में। बाकी जितेश कुमार बालकृष्णा की बात करेंगे तो फ्रेंड्स इन्होंने ट्वेंटी थ्री मैचेस खेले हैं, चार सौ नौ रन स्कोर करा है, प्लस इन्होंने दोस्तों यहाँ पे अट्ठारह विकेट निकाले हैं। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेगा, इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे। तो दोस्तों ये था स्टेट्स यहाँ पे ओ ई आई के। लेकिन अगर सेकंड टीम की बात करोगे दोस्तों एफ आर डी के टीम के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पे एफ आर डी के टीम की तरफ से आपको एम डी उमर फारूक खेलते हुए दिखेंगे, जिन्होंने थर्टी फोर मैचेस खेले हैं, वन नाइन्टी थ्री रन स्कोर करा है, प्लस चालीस विकेट इन्होंने निकाले हैं। आप समझ सकते हो कि यहाँ पे बॉलिंग बहुत ही शानदार करते हुए नजर आने वाले हैं दोस्तों। और गेंदबाजी की बात करेंगे तो यह गेंदबाजी तो करते हुए अच्छे खासे दिखेंगे, प्लस यहाँ पे बल्लेबाजी आपको यहाँ पे करते हुए दिख जाएंगे। आप एज ए बैट्समैन भी इनको अपनी टीम में ले सकते हैं और बॉलिंग से भी आपको पॉइंट्स देने वाले हैं। बाकी बात करें इम्तियाज़ राणा के बारे में, दो मैच खेले, फोर्टी एट रन स्कोर कराया। देखो बहुत ही हार्ड हिटर बल्लेबाज है, यही कारण इनको अपनी टीम में ट्राई करेंगे। लेकिन वहीं अगर बात करें तो अब्दुल समेत के बारे में, इलेवन मैचेस खेले हैं, पंद्रह विकेट इन्होंने निकाले हैं। एक्सपीरियंस बहुत ही शानदार है और जिस प्रकार जिस प्रकार का ये बॉलर है गाइस, आपको पूरे दो बार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। इंपॉर्टेंट बॉलर है, टीम के बढ़िया बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, आप ट्राई कर सकते हैं अपने टीम में। बाकी रियान खान की बात करेंगे, तीस मैचेस खेले हैं, और 302 रन उन्होंने स्कोर करा है और 8 विकेट निकाले हैं। बल्लेबाजी बहुत ही सुपर करते हुए दिखेंगे। गेंदबाजी की बात करेंगे तो गेंदबाजी भी अच्छे खासा आपको करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों, लेकिन आपको एज ए बैट्समैन ही ट्राई करना होगा, क्योंकि अगर आप देखोगे तो इनका बल्लेबाजी से अच्छा खासा स्कोर है और इनके और भी बॉलर है जो आपको खेलते हुए दिखेंगे। मे भी इस मैच में बॉलिंग करते हुए ना भी दिखे, इनको ड्रॉप करते हुए चलेंगे। वही एम डी अब्दुल मटन की बात करेंगे तो चौदह मैचेस खेले हैं, तीन दो सौ पंद्रह रन स्कोर करा, सात विकेट निकाले हैं। देखो इनका स्टेट्स बहुत ही सुपर्ब है, चौदह मैचेस में दो सौ पंद्रह रन अच्छे खासे स्कोर कह सकते हो और बॉलिंग भी करते हुए दिख जाएंगे। बाकी दोनों के दोनों न्यू खिलाड़ी है, अगर इनको लेना चाहते हैं तो जीएल में ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद असद की बात करेंगे तो उन्नीस मैच खेले हैं, सत्रह रन स्कोर करा है, प्लस उन्होंने पंद्रह विकेट निकाले हैं। देखो बॉलिंग बहुत ही सुपर्ब है, पंद्रह विकेट आप समझ सकते हो अच्छे खासे बॉलिंग कर रहे हैं उन्नीस मैचेस में। गेंदबाजी से बल्लेबाजी से कुछ खास उम्मीद मत रखना। मोहम्मद नजमुल हसन की बात करेंगे फ्रेंड्स तो तेरह मैच खेले हैं, जिसमें से अगर आप देखोगे तो सत्रह विकेट इन्होंने निकाले हैं। टीम के ये भी मेन बॉलर है, आपको पूरे दो बार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। एज ए बॉलर ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बाकी सबीर हुसैन की बात करेंगे तो चौदह मैचेस खेले हैं, दो सौ इक्यासी रन उन्होंने स्कोर करा है। बल्लेबाजी बहुत ही सुपर करते हुए दिखेंगे, अच्छे खासे बल्लेबाज है, टीम के टॉप ऑर्डर पे आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। इनको एज ए बैट्समैन ट्राई कर सकते हो। मिजूर रहमान की बात करेंगे तो नौ मैचेस खेले हैं, नाइन्टी सेवन रन स्कोर करा है। इनको लेना चाहते हैं तो जीएल में ही ट्राई करना है, स्मॉल लीग में रिस्की रहेगा। बाकी अगर ताहिर हसन की बात करेंगे, दस मैच खेले हैं, सेवेंटी सिक्स रन उन्होंने स्कोर करा है और यहाँ पे तीन विकेट इन्होंने निकाले हैं। देखो बल्लेबाजी सच्चे खासे यहाँ पे कैसे अगर आप देखोगे तो गेंदबाज और बल्लेबाज दोनों एवरेज का खिलाड़ी है। इनको अगर लेना है चाहते हैं तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग्स में ड्रॉप करूंगा क्योंकि और भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है दोस्तों जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी वीडियो में बताया है और ईजी आप यहाँ पे एक परफेक्ट टीम तैयार कर सकते हैं खुद से भी। दोस्तों सारे खिलाड़ी को देखते हुए मैंने आपके लिए एक बेस्ट टीम तैयार किया है, तो चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों अभी तक वीडियो को आपने लाइक नहीं करा तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देना यार, क्योंकि मैं पूरी मेहनत से सारे प्लेयर्स का स्टेट्स लाते रहता हूं। और इसी प्रकार का आने वाले मैचेस का अगर आपको वीडियो चाहिए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाले मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूँगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन पहुँचेगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों शुरुआत करेंगे हम लोग सबसे पहले विकेट कीपर से। देखो यहाँ पे आपको के ओलिया खेलते हुए दिखेंगे, OEI के टीम के तरफ से टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। देखो सारे खिलाड़ी का जानकारी आपने ऑलरेडी वीडियो में ले रखा है, सारे खिलाड़ी का आपको मैंने करियर रिजल्ट बताया है। मुझे ये काफ़ी बेटर लग रहे हैं OEI के टीम की तरफ से head to head small league में, तो ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। बाकी बात करेंगे यहाँ पे बैटिंग सेक्शन के बारे में, तो तीन बैट्समैन आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, जिसमें अगर देखोगे तो वो एम उमर फारूक जो कि टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन, इनको ले सकते हैं। जे बालकृष्णा को अपने टीम में ट्राई करते हुए चलेंगे जो कि इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, और इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए मैंने पहले ही इंपॉर्टेंट बता रखा है। रीजन टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन, गेंदबाजी भी आपको करते हुए दिखेंगे, इनको ले सकते हैं। के रोहित को ट्राई करना चाहते हैं दोस्तों, ये ऑप्शन आपके पास रहेगा, ले सकते हैं अपने टीम में। हो सकता है फाइनल टीम पर आपको यहाँ पे के रोहित अपने टीम में खेलते हुए दिखे।
बाकी बात करेंगे ऑलराउंडर के बारे में तो चार ऑलराउंडर खिलाड़ी आपके टीम में होने जरूरी हैं। एफ हुसैन टीम का गैस अच्छे खासा खिलाड़ी है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेंगे। आई राना जो कि हार्ड हिटर बल्लेबाज है, बॉलिंग करते हुए नहीं दिखेंगे, चीज़ ध्यान में रखना। अगर बॉलिंग करते हैं तो ये हमारे लिए प्लस पॉइंट रहेगा, लेकिन करियर रिजल्ट में अगर आप देखोगे अभी बॉलिंग करते हुए नहीं दिखें, ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इनको अपने टीम में ले सकते हैं। बाकी यहाँ पे के पटेल को अपने टीम में ट्राई करूँगा, जिनका अगर स्टेट्स देखोगे तो बहुत ही शानदार है, सिलेक्शन कम है तो दोस्तों इनको अपने टीम में ले सकते हो। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन के बारे में तो तीन बॉलर आपके टीम में होने जरूरी है। एस रहमान पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए देखेंगे। एस अहमद की बात करेंगे तो ये पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे दोस्तों। अगर इनको लेना चाहते हैं तो इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, जो ये भी टीम के काफ़ी बढ़िया बॉलर है दोस्तों। यहाँ पे पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। मैं भी इस फाइनल मैच में इनको अपने टीम में ट्राई करें फाइनल टीम पे, तो अपडेट हमारे टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएंगे। बाकी आर खान को अपने टीम में ट्राई करेंगे दोस्तों, ये भी काफ़ी बढ़िया बॉलर है इस टीम की तरफ से, आपको पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। मेरे हिसाब से अगर फिलहाल दोस्तों यहाँ पे टीम प्रीव्यू देखो तो कुछ इस प्रकार का है, जिसमें से कैप्टनसी की बात करेंगे तो इनको ट्राई किए हुए हैं, वाइस कैप्टनसी के लिए इनके साथ मैं जा रहा हूँ। ये ऑलमोस्ट सेफ टीम है। यहाँ पे अगर किसी भी प्रकार का चेंजेस होता है तो मैं आपको फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।